नमस्कार दोस्तों उडान आईएस अकादमी के e-learning प्लाटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है मैं हूँ सुधीर वर्मा और इस वीडियो के अंतरगत हम हाल फिलाल में चर्चा में रहे महत्वपूर्ण पुरसकारों और सम्मानों पर चर्चा करेंगे अभी काफी दिनों से करेंट अफेर की क्लास आपकी हुई नहीं है 15 अप्टूबर को लास्ट क्लास हुई थी आपकी उसके बाद करेंट अफेर की वीडियो कुछ कारणों से नहीं आप आई थी तो अब जब PSC Prelims का एक्जाम बहुत ही सामने है आपके तो इस समय हम प्रयास करेंगे कि करेंट अफेर जो है ये बिलकुल एक्जाम ओरियंटेट पढ़ा जाए exam oriented जब आप पढ़ेंगे तो exam oriented current affair को जब भी पढ़ने की बारी आती है आप पूरे section को छोटे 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 भागों में बाट लेते हैं जैसे नविन नियुक्तिया कहां कहां पर हुई है कौन-कौन से विभाग में हुई है उस पर आप notes बनाते होंगे इसके अलावा महतवपूर्ण पुरसकार है इसके अलावा महतवपूर्ण रैंकिंग्स है महतवपूर्ण घटना कराम है चर्चे तेस्थल है ऐसे छोटे-छोटे भागों में बाट करके आप exam oriented current affair की पढ़ाई करते है तो हम प्रयास करेंगे कि आपको सारी सूचनाय जो है वीडियो के माध्यम से बिलकुल exam oriented आप तक पहुँचाए जाए और इस वीडियो के अंतरगत हम बात करें तो महतवपूर्ण पुरसकारों में हम चर्चा करेंगे अंतरराष्ट्य बुकर पुरसकार की दादा साब फालके पुरसकार सस्त्र रामानुजन पुरसकार 31 सरस्वती सम्मान ज्यानपीट पुरसकार साहिद्य अकादमी पुरसकार 94 जो अकादमी पुरसकार है जिसे आप आपकर अवार्ड के नाम से भी जानते हैं ये exam के लिए important होता है इस पर चर्चा होगी Miss World 2021 में किसे चुना गया ये भी देखेंगे लता दीनानात मंगेशकर पुरसकार इसके बाद जो United Nation का Champion of the Earth Life Time Achievement Award दिया जाता है इस पर बात करेंगे इसके बाद सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंदन पुरसकार है Royal Gold Medal 2022 है ये भारतिये को मिला है इस बार Britain के द्वारा दिया जाता है इस बार भारतिये को मिला है तो आपके एक्जाम के लिए important है इसके अलावा Templeton पुरसकार है 2022 ये भी एक्जाम में कभी-कभी पुछा जाता है इसके अलावा तेंजिंग नोरगे पुरसकार हो गया इस बार हमारे 36 गड़ की एक परवता रोही को मिला है उस पर चर्चा होगी इसके अलावा हम इस वीडियो के लाश्ट में एक Quick Revision Session करेंगे Quick Revision Session के अंतरगत क्या करेंगे सारे पुरसकारों के नामों को उसके प्राक्त करता के साथ पढ़ने का प्रयास करेंगे इससे क्या होगा इससे जो भी आप यहाँ पर Image के फॉर्म में देखेंगे वो सारी चीजे आप तुरंत Recall करने में सक्षम हो पाएंगे चलिए तो बिना विलंब किये देखते हैं पहला पुरसकार यह है अंतरराष्ट्री भूकर प्राइस दो हजार पाइस अंतरराष्ट्री भूकर प्राइस जो है यह दिया गया है गितानजली श्री को भारत की लेखी का है और इनकी एक उपन्यास है जिसका नाम है रेत समाधी और इस रेत समाधी के लिए दिया गया है अंतर राष्ट्री बुकर प्राईज दो हजार बाईस ये जो अंतर राष्ट्री बुकर प्राईज है ये पहली बार किसी हिंदी उपन्यास के लिए दिया गया है पहली बार ऐसा हुआ है कि हिंडी उपन्यास के लिए अंतर राश्ट्री बुकर प्राइज मिला है और इस अंतर राश्ट्री बुकर प्राइज के लिए ये जो रेत समाधी पुस्तक है इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया गया है डेजी रॉक्वेल के द्वारा नाम या तॉम आफ सेंड तो ये इतने सारे फैक्ट हैं जो आपको याद रखने हैं पहली चीज क्या याद रखना है इसमें अंतर राष्ट्री बूकर प्राइस की प्राप्त करता कौन है गितांजली श्री इनकी पुस्तक का नाम क्या है रेद समाधी रेद समाधी का अंग्रेजी मे अनुआद किस ने किया डेजी रॉक्वेल ने किस नाम से किया तो याद रखेगा टॉम आफ सेंड के नाम से अनुआद किया गया है रेद समाधी पुस्तक का जो की गितांजली श्री के द्वारा लिखा गया था अनुआदित पुस्तक जो है ये लिखा गया किस के द्वार या देजी रॉक्वेल के द्वारा तो ये इतने सारे फैक्ट आपको अंतरराष्ट्री बुकर पुरस्कार से पता होना चाहिए ये देखिए ये हैं गितांजली श्री इनी को मिला है अंतरराष्ट्री बुकर प्राइस 2022 के लिए आगे बढ़ते हैं अगला पुरस्कार है दा से बड़ा पुरस्कार है दादा साहब पाल के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल अवार्ड इसके अंतरगत फिल्म ऑफ द इयर किसे चुना गिया है पुष्पा दराइस आपने देखा होगा ये फिल्म है ना अल्लु अर्जुन इसमें हीरो थे अल्लु अर्जुन ने इत और सिधार्थ मलोत्रा को सेर शाह फिल्म के लिए बेश्ट अभिनेता का खिताब दिया गया है इसके बाद बेश्ट एक्ट्रेस के रूप में कृती सेनन को चुना गया है फिल्म मिमी के लिए और अगर बात करें दादा साहब फाल के लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस कोश्चन यदि आए कि वर्ष 2021 के लिए दादा साहब फाल के पुरसकार किसे दिया गया है तो ये दिया गया है आशा पारेक जी को सीधा इसी को पूछता है आपको इसी को पूछता है कि दादा साहब फाल के सम्मान किसे दिया गया तो आशा पारेक जी को दिया गया है ठि अगे बड़ते हैं, यह देखेए यह है पुष्पाधराइस फिल्म का पोस्टर अल्लू अर्जुन यहाँ पर दिखाई पूढ़ रहे हैं आपको, यह है शेर शाह मूवी का पोस्टर, यह है मीमी फिल्म का जिसमने कृती सिनन आपको दिखाई दे रही हैं और यह है 83 फिल्म का पोस्टर जिसमें रंबीर सिंग ने भूमी का निभाई थी किसकी कपिल देयों की 1983 का जो वर्ल्ड कप था उस पर आधारित थी फिल्म चलिए आगे बढ़ते हैं अगला पुरसकार है सस्त्र रामानुजन पुरसकार देखें रामानुजन जो है वो हमारे भारत के विख्या गड़ितग्य थे उनकी ख्यादी नहीं केवल भारत में थी बलकि विश्व इस तर पर महान गड़ितग्यों में इनकी गणना की जाती है और इनके नाम से एक पुरसकार दिया जाता है जिसका नाम क्या है सस्त्र रामानुजन पुरसकार और वर्ष 2022 के लिए सस्त्र रामान पुरसकार के प्रात्त करता का नाम तो रामानुजन पुरसकार किसे दिया गया है यूकिंग तांग को यह देखे यह है यूकिंग तांग चलिए आगे बढ़ते हैं अगले पुरसकार में है 57 ज्यानपीट पुरसकार यह दिया गया है दामोदर मौजो को देखे 56 और 57 दोन था नील मनी फूकन को नील मनी फूकन इन्हें दिया गया था 56 ग्यानपीट पूरसकार और 57 ग्यानपीट पूरसकार दिया गया है दामोदर मौजो को आपको ये दोनों इसलिए याद करने को कहा रहा हूं क्योंकि दोनों पूरसकार जो है वो लगभग एक सांद दिया गया है तो आपको एक्जाम में 56 भी पूर्च सकता है, 57 भी पूर्च सकता है, 56 किसे दिया गया, नील मनी फुकन को, उनकी भाषा है असमिया, ये असमिया भाषा के सहित्यकार है, नील मनी फुकन, जबकि दामोदर मौजो जो है, ये कोंकणी भाषा के सहित्यकार है, कोंकणी भाषा चिक तो ज्यानपीट पुरसकार से सम्मदित कुछ फैक्ट पढ़ लेते हैं जैसे ज्यानपीट पुरसकार भारत में सर्वोच सहितिक पुरसकार है और इसे केवल एक भारतिय नागरिक को प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है भारतिय सम्मदान की आठवी नुसुची में उललेखित भाषाओं के साथ अंग्रेजी भाषा में यह पुरसकार प्रदान किया जाता है यानि तेईस भाषाओं में यह पुरसकार जो है यह दिया जा सकता है 22 भाषा हैं जो हमारे भारतिय सम्विधान की आठवी अनुसूची में अधिसूचित हैं इसके अलावा अंग्रेजी को भी इसमें शामिल किया गया है तो 22 और एक 23 भाषाओं में यह पुरसकार प्रदान किया जाता है इसके बाद पहला ज्यानपीट पुरसकार 1965 में मल्यालम के लेखक जी शंकर कुरूप को दिया गया था नाम याद रखेंगे जी संकर कुरूप को प्रदान किया गया था पहला ज्यानपीट पुरसकार तो पहला ज्यानपीट पुरसकार किसे प्राथ हुआ था याद रखेंग सुमित्र नंदन पंत को हिंदी भाशा के लिए पहली बार ज्यानपीट पुरसकार दिया गया था तो हिंदी भाशा के लिए ज्यानपीट पुरसकार प्राप्त करने वाले पहले साहित्यकार कौन थे पहले कभी सुमित्र नंदन पंत थे कब प्राप्त हुआ 1968 में इसके बाद वर्ष 2018 में अमिताव घोस को अंग्रेजी भाषा के लिए पहली बार ज्यानपीट पुरसकार मिला है यानि अंग्रेजी भाषा के साहित्यकार जिन्हें पहली बार पुरसकित किया गया था ज्यानपीट पुरसकार से उनका नाम क्या है अमिताव घोस ठीक है मिताब उत पहले अंग्रेजी के लिखाः है जिन्हे ज्यान पीठ पुरसकार से सम्मानेत किया गया था तो ये सारे फैक्ट हैं जो आपको याद रखने हैं ज्यान पीठ पुरसकारों से पहली बात ज्यान पीठ पुरसकारों का कौन सा करम था ये 57? 56 और 57 जो है ये एक साथ दिये गया है याद रखेगा 56 और 57 एक साथ दिये गया है 56 पुरुसकार किसे दिया गया तो नाम याद रखेगा नील मनी फूकन को दिया गया जबकि 57 दिया गया है दामोदर मौजो को 56 नील मनी फूकन को असमिया भाशा के लेखक है जबकि दामोदर मोजो जो है, यह कुंकणी भाषा के लेखक हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पुरसकार है, टेमपल्टन पुरसकार, टेमपल्टन पुरसकार 2022, यह विज्ञान और आध्यात्म के छेत्र में दिया जाने वाला पुरसकार है, और यह important भी है, यह important भी है, टेमपल्टन पुरसकार 2022 से सम्मानित किया गया है फ्रेंक विल्जेक को यह है फ्रेंक विल्जेक आप देख पारे हैं यहां पर स्क्रीन में फ्रेंक विल्जेक है इन्हें टेमपलटन पुरसकार 2022 से सम्मानित किया गया है आगे बढ़ते हैं साहित्य अकादमी पुरसकार 2022 तो साहित्य अक सभी भाषाओं में दिया जाने वाला पुरसकार है इसमें exam oriented अगर आप देखेंगे तो हिंदी और अंग्रेजी को आपको एक्जाम में कई बार पूचता है चलिए तो हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरसकार 2022 प्रदान किया गया है बद्री नारायन को इनकी रचना तुमडी के शब्द ये कविता संग्रह है और इस कविता संग्रह के लिए बद्री नारायन को प्रदान किया गया है साहित्य अकादमी पुरसकार 2022 अंग्रेजी भाषा के साहित्यकार की बात करें तो इनका नाम है अनुराधा राए, और अनुराधा राए को दिया गया है साहित्य All the Life we Never Lived, इस उपन्यास के लिए सम्मानित किया गया है साहित्य अकादमी पुरसकार 2022, तो नाम याद रखेगा साहित्य अकादमी पुरसकार हिंदी में बद्री नरायन और अंग्रेजी में अनुराधा राय, वद्रिनारायन की रचना है तुमडी के शब्द, तुमडी के शब्द और अंग्रेजी का जो साहित्य है, जिसके लिए साहित्य अकादमी मिला है, उसका नाम है All the Lives We Never Lived, इसके अलावा एक फ्रेक्ट और याद रखेगा कि साहित्य अकादमी भाशा सम्मान ये एक्जाम में पूछता है आपको, कि साहित्य अकादमी भाशा सम्मान 2022 किसे दिया गया, तो डॉक्टर उदैनाथ जा, को सम्मानित किया गया है साहित्य अकादमी भाशा सम्मान से, अब देखो, यहाँ पर अगर वहाँ पर अगर एक्जाम में कोशन पूछेगा, तो ब वो किसकी बात कर रहा है साहित्य अकादमी भाषा सम्मान की बात कर रहा है तो इन फैक्ट्स को आप याद रखेगा हिंदी के लिए बद्री नरायन तुमडी के शब्द और अंग्रेजी के लिए अनुराधा राय आल दा लाइफ वी नेवर लिव इस उपन्यास के लिए इन् सम्मानित किया गया है इस सम्मान से आगे देखे एकटीस्वा सरस्वती सम्मान 2021 किस त्टीक 31 सरस्वती Samman ये दिया गया है परोफेसर राम को मिश्रा को प्रोफेसर राम दरस अर जो दिया गया है सरस्वती सम्मान क्रम क्या है 31 सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है पंडित रामदरस मिश्रा को इनके साहित्य का नाम क्या है मैं तो यहां हूं और यह है एक काव्य संग्रह यह एक काव्य संग्रह है और इस काव्य संग्रह के लिए पंडित रामदरस मिश्रा को 31 सरस्वती सम्मा से सम्मानित किया गया है सरस्वती सम्मान की अगर बात करें तो ये वर्ष 1991 में स्थापित किया गया है यह हर साल किसी भारती नागरिक द्वारक किसी भी भारती भाषा में लिखे गया है और पिछले 10 वर्षों के भीतर प्रकासित उत्कृष्ट साहितिक क्रिती को दिया जात तो ये जो 31 सरस्वती सम्मान है, इस से related fact में आप याद रख सकते हैं इसके प्राप्त करता खो और किस सहित। के लिए कावे संगर। के लिए सरस्वती सम्मान से सम्मानित प्या गया है प्रोफेसर रामदर्स मिश्रा को आगे देखे 94 अकादमी पुरसकार ठीक है 94 ओसकर अवार्ड जो है उसकी बात हो रही है इसके अंतरगत आपको क्या पूछता है देखे बेश्ट फिल्म पूछेगा आपको बेश्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला बेश्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला और बेश्ट एक् एंजिलस कैलिफोर्निया में उतना important fact नहीं है तो आप छोड़ सकते हैं कोई दिक्कत की बात नहीं है विजेताओं की सूची सबसे पहले सर्वस्रेश्ट पिक्चर या सर्वस्रेश्ट फिल्म की अगर बात करें तो यह है कोडा C O D A कोडा फिल्म को मिला है ऑस्कर इसके बाद बेश्ट एक्ट्रेश्ट यानि सर्वस्रेश्ट अभिनेत्री की अगर बात करें तो यह है जेसिका चैस्टन जेसिका चैस्टन को समानित दिया गया है ओस्कर अवार्ड दो हजार बाइस से किस फिल्म के लिए दा आईज ओफ टैमी फे इसके लिए दिया गया है जेसिका चैस्टन को ओस्कर अवार्ड बेस्ट एक्टर्स का खिताब बेश्ट एक्टर के खिताब की बात करे तो Will Smith को मिला है King Richard के लिए King Richard के लिए Will Smith ये देखे Will Smith Will Smith को सम्मानित किया गया है King Richard फिल्म के लिए Oscar 2022 से चलिए तो ये नाम याद रखेगा तीन नाम है एक नाम है Koda जिसे फिल्म के लिए मिला है, बेस्ट फिल्म का अवार्ड, एक है जेसिका चेस्टन, और तीसरा नाम है विल स्मित, इन तीनों को आस्कर अवार्ड मिला है, बेस्ट एक्टर कौन है, बेस्ट एक्टर है विल स्मित, बेस्ट एक्टरस कौन है, जेसिका चेस्टन, और मानिक किया गया है आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक में है Miss World 2021 का खिताब जीता है कैरोलीना बिलावस्तकाने यह पॉलेंड की निवासी है और इन्हों ने जीता है Miss World 2021 का खिताब यदि प्रथम runner up की बात करें फर्स्ट runner up यानि पहली उपविजेता तो ये हैं श्री सैनी ये अमेरिकी हैं लेकिन भारतीय मूलकी हैं भारतीय मूलकी अमेरिका की निवासी है ये दूसरी उपविजेता यानि थर्ड रेंग पर कौन आया है तो अलिविया येस जो की आईवरी कोष्ट की रहने वाली हैं अन्य तत्थि की बात करें तो भारत के लिए हाल के वर्षोबे 2017 में मानुसी छिलर ने मिस वर्ड का खिताब जीता था और भारत की हरनाज को और संधो मिस यूनिवर्स 2021 का किताब जीता है तो एक नाम ये याद रखे मिस यूनिवर्स 2021 हरनाज कोर संधू हरनाज कोर संधू इसके अलावा मिस वर्ड याद रखे 2022 नाम क्या है करोलीना बिलावसका कहां की रहने वाली हैं पोलेंड की रहने वाली हैं चलिए आगे बढ़ते हैं अगला है एबल पुरसकार 2022 गणितग्यों का नोबल कहा जाता है इस पुरसकार को गणित का नोबल पुरसकार कहा जाता है एबल पुरसकार को एबल पुरसकार एबल पुरसकार जो है गणित के छेत्र में विशेश योगदान करने वाले जो गणितग्य होते हैं उन्हें दिय तो वर्ष 2022 के लिए एपल पुरसकार दिया गया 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 देनिस अन्यीण सुलिवन को अमेरिका के निवासी है और इनके बीजी जामिती और गतिशिल पहलवों में उनके योगदान के लिए एबेल पुरसकार से इन्हें सम्मानित किया गया है देखे ये है डेनिस पार्नेल सुलिवन इनका नाम है नाम याद रखे हो तक पर थोड़ा सा कठीन लग रहा हो लेकिन एक्जाम में कुछ भी करके अपने को याद रखना है जैसे गनित का खिताब किस ने जीता तो ऐसे भी याद कर सकते हो डिपीएस डेनिस पार्नेल सुलिवन डिपीएस ने जीता है गनित का खिताब ऐसे याद कर सकते हो आगे बढ़ते हैं अगले पुरसकार में है इस्टॉक होम जलपुरसकार 2022 देखे इस्टॉक होम जो जलपुरसकार है ये 22 मार्च को दिया जाता है आपको पता होगा कि 22 मार्च को हम मनाते हैं जल दिवस तो जल के छेत्र में विशेस अनुसंधान या जल सरक्षन के छेत्र में विशेस अनुसंधान के लिए ये जल पुरसकार जो है Stock Home International Water Institute के द्वारा दिया जाता है अगर वर्ष 2022 की बात करें तो विल्फेड बुट्शट को इस पुरसकार से सम्मानित किया गया है विल्फेड बुट्शट नाम याद रखेगा विल्फेड बुट्शट यह देखिए यहाँ पर देखिए यह है विल्फेड बुट्शट ठीक है विल्फेड नाम का एक आदमी है उसको ऐसे याद रख सकते हैं विल्फेड नाम का आदमी है जो बुट पहना हुआ है और श और ऐसा भी याद रख सकते हैं कि बूट पर या शर्ट पर पानी गिर गया तो खराब हो सकता है वो तो जल पुरसकार है बूट पर या शर्ट पर गिर गया बूट शर्ट पर गिर गया तो वो खराब हो जाएगा आप चाहे तो ऐसा याद रख सकते हैं अब आपकी सुद्ध आप जैसे याद करना चाहो याद होना चाहिए खतंबाद चलोइ आगे बढ़ते हैं अगला है राश्ट्रिय नित्य शिरोमनी पुरस्कार 2022 भारती नित्यों के छेत्र में दिया जाने वाला बहुत बड़ा पुरसकार होता है राष्टे निथ्य शिरोमनी पुरसकार और वर्ष 2022 के लिए अपड़ना सतीशन को इस पुरसकार से सम्मानित किया गया है ये देखेए यहाँ पर, यह हैं अपड़ना सतीशन, कुचिपूरी निथय के नित्यांगना है और पूरे विश्व में कुची पूरी नित्य को ये प्रसिद्ध कर रही है। इनका बहुत बड़ा योगदान है कुची पूरी को विश्व इस्तर पर ले जाने में। नाम क्या है इनका नाम याद रखेगा अपर्णा सतीशन। कौन से नित्य से संबंदित है कुची पूरी नित्य से और इन्हें दिया गया है राश्ट्रिय नित्य शिरोमनी पुरस्कार। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला पुरस्कार है पद्म पुरस्कार 2022 के अंतरगत आप देखेंगे देखें पद्म पुरस्कार सबसे पहले जाने पद्म पुरस्कार जो है यह तीन चरणों में दिया जाता है ऐसा सबसे पहले इस तरग पर होता है पद्म श्री पद्म श्री दूसरे नंबर पर आता है पद्म भूशन और तीसरे और अंतिन चरण पर आता है पद्म विभूशन पद्म विभूशन तो पद्म श्री पद्म भूशन पद्म विभूशन तो 25 जनवरी 2022 को पद्म पुरस्कार 2022 की घोशना की गई यालि पिछले साल जनवरी में बोल दीजिये इस सूची में 4 पद्म विभूशन है 17 पद्म भूशन है और 107 पद्म श्री पुरसकार शामिल है ठिक कितने 107 पद्म श्री है इनकी संख्या जादा है 107 है पद्म भूशन कितना है तो 17 है और विभूशन कितना है तो 4 है इसमें कोशन कहां से आता है देखिए यहां कोशन आता है पद्म विभूशन से पद्म विभूशन किसे किसे दिया गया है ठिक यहां से question आते हैं इसको पढ़ेंगे किसको किसको दिया गया है इस वर्ष इस पर नज़र डालेंगे लेकिन उसके पहले एक fact important आपके लिए कि पद्म पुरसकार प्रात्प करने वालों में 34 महिलाएं हैं 34 महिलाओं को पद्म पुरसकार से सम्मानित किया गया है जिसमें एक नाम आएगा प्रभा अत्रे जी का जिनें पद्म विभूशन दिया गया है और इस सुची में 10 व्यक्ति विदेसी या NRI, PIO या OCI श्रेणी के अंतरगत है और 13 व्यक्तियों को मरणो परांद पुरसकार दिया गया है तो एक्जाम के लिए तो important ये है कि कितनी महिलाओं को पद्म पुरसकार 2022 के अंतरगत सम्मानित किया गया है तो कितनी महिलाओं है, 34 महिलाओं है जिनें सम्मानित किया गया है पद्म पुरसकार 2022 से जिसमें एक पद्म विभूशन भी है जिक चलिए तो पद्म विभूशन पर नजर डाल लेते हैं देखे ये हैं पद्म विभूशन जिसमें पहला नाम है प्रभा अत्रे जी का इन्हें कला के छेत्र में विशेश योगदान के लिए पद्म विभूशन 2022 से सम्मानित किया गय जनरल स्वर्गिय विपिन रावत जी है हमारे पहले सीडियेस है आपको पता होगा है न हमारे पहले सीडियेस थे इन्हें सिविल सेवा के लिए पद्म विभोशन 2022 से सम्मानित किया गया है इसके बाद राधेशाम खेमका जी है राधेशाम खेमका जी को साहित्य और सिक्षा के चेतर में विशेश योगदान के लिए आपने नाम सुना होगा गीता प्रेस का गीता प्रेस के संचालक थे राम राधेशाम खेमका जी और साहित्य और सिक्षा के चेतर में विशेश योगदान के लिए पद्म विभूशन 2022 से इन्हें सम्मालित किया गया है इसके बाद कल ज्यान सिंग है आपको पता होगा उस्तर पदेश के मुख्य मंत्री रहे हैं इन्हें जन सेवा के छेत्र में विशेश योगदान विशेश कारे करने पर या लेक्नी कारे करने के छेत्र में इन्हें जन सेवा के लिए पद्म विभूशन 2022 से सम्माने किया गया है चले तो नाम याद रखेगा, सबसे पहले प्रभा अत्रे जी हैं, कला के शेत्र में शास्त्री गयान से संबंधित हैं, विपिन रावत जी हैं, हमारे पहले सिविल सेवा के शेत्र में इन्हें दिया गया है, याद रखेगा, यह मैजद फॉलोईंग में आपको पूर्च सकता है, या असंगत यूगम का चैन करने के लिए आपको पूर्च सकता है, अलग लग टाइप से यहां से कोशन बनते हैं, तो बिलकुल चारों लोगों के नाम याद रखेए, किस किस छेत्र से जुड़े हुए है, इस पर आप बिलकुल इसे बिलकुल याद रखेगा, क्योंकि यहां से कोशन बनते हैं, चले तो यह है पद्मविभूशन 2022, अब अगले पुरसकार पर चलते हैं, अगला पुरसकार है मेजर ध्यानचंद खेल रतन और इस वर्ष शरत कमल अचंता, ठीक है, टेबल टेनिस के खिलाडी हैं, और इन्हें टेबल टेनिस के खेल में उनलेखनी प्रदर्शन करने के लिए मेजर ध्यानचंद खेल रतन पुरसकार से सम्मानित किया गया है, यह देखिए, यह हैं शरत कमल अजंता, यह कहीं कहीं पर अचंता भी निखा रहेगा, तो कंफ्यूज नहीं होंगे, ऐसा निखा रहेगा, कंफ्यूज नहीं होंगे, एक ही हैं, वही व्यक्तिय हैं, शरत कमल अचंता, यह टेबल टेनिस के खिलाडी हैं, यह कोश्चन आ सकता है कि यह किस खेल से संबंधित हैं, और किसे मेजर ध्यानचंद खेल रतन पुरसकार 2022 द्वारा सम्वा ने किया गया है, तो दोनों का आंसर क्या है, शरत कमल अचंता, चलिए, अगला पुरसकार है, लता दीनानाथ मंगेशकर पुरसकार 2022, आपको पता होगा कि पिछले वर्ष लता मंगेशकर जी का निधन हो गया था, तो की इसमरिती में एक पुरसकार बनाया गया है, और ये पुरसकार पहली बार किसी व्यक्ति को दिया गया है, पहली बार, इसलिए ये आपकी एक्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पहली बार दिया गया है ये पुरसकार, और इस पुरसकार से सम्वानित किया गया ह चले अप्रेल 2022 को मास्टर दिनानात मंगेशकर पुरसकार समारों में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को प्रथम लता दिनानात मंगेशकर पुरसकार 2022 से सम्मानित गया प्रधान मंतरी को राष्ट और समाज के लिए निस्वार्थ सेवा के लिए ये पुरसकार दिया गया है ठिक, तो याद र cél cả नाम किसे दिया गया है और पुरस्कार का नाम भी याद रखेगा नाम तो खेर याद ही होगा हाँ, पुरस्कार का नाम क्या है लता दिनानाथ मंगेशकर पुरस्कार दो हजार 22 किसे दिया गया हमारे प्तरण मंतरी जी को अगला अवार्ड है Champions of the Earth Lifetime Achievement Award 2021 ये जो पुरसकार है ये दिया जाता है UNEP के द्वारा याद रखेगा United Nation Environment Program जो है इसके द्वारा दिया जाता है UNEP जो है ये United Nation की एक संस्था है एक घटक है जो पर्यावरण के छेत्र में विशेशकारे करता है और पर्यावरण के छेत्र में विशेशकारे करने वाले लोगों को समय समय पर सम्मानित भी करता रहता है इसके द्वारा बहुत सारे रिपोर्ट्स भी निकलती है जो मैं आपको रिपोर्ट्स में पढ़ाता हूँ बीज बीज में है ना तो UNEP जो है यह महत्वपूर्ण घटक है United Nation का इस United Nation के घटक के द्वारा सर देविड एटनबरो को सम्मानित किया गया है Champion of the Earth Lifetime Achievement Award 2021 से यह देखिए यह है सर डेविड एटनबरो परियावरन के छेतर में विशेश योगदान के लिए या परियावरन के छेतर में विशेश कारे करने के लिए यह पूरतकार दिया गया है तो याद रखेगा UNEP का जो Champion of the Earth Lifetime Achievement Award है यह किसे दिया गया है डेविड एटनबरो को रिचर्ड एटनबरो मत सोच ले ना भई डेविड एटनबरो है है ना रिचर्ड एटनबरो तो फिल्म के डारेक्टर थे चलिए आगे बढ़ते हैं अगले पुरसकार में है सुभाष चंद्र बोष आपदा प्रबंधन पुरसकार 2022 चले तो 23 जन्वरी को हम मनाते हैं क्या सुभाष चंद्र बोष जी की जयनती मनाते हैं इनका जन्म दिवस्था अब 23 जन्वरी 2022 को गुजरात आपदा प्रबंधन संस्थान को संस्थान श्रेणी में और सिक्किम राज्य आपदा प्रबंधन प्रादिकरण के उपाध्यक्ष विनोध शर्मा को व्यक्तिगत श्रेणी में आपदा प्रबंधन में उतक्रिष्ट कारे के लिए सुभाष चंडर बोस आपदा प्रबंधन पुरसकार 2022 से सम्मानित किया गया है यह जो पुरसकार है यह आपदा प्रबंधन के छेतर में दिया जाता है ठीके जो डिजास्टर डिजास्टर मैनेजमेंट जो होता है उसके छेतर में दिया जाने वाला पुरसकार है सुभाष चंडर ब बात करें तो श्री विनोध शर्मा जी को दिया गया है सुभाश्चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरसकार 2022 वहीं व्यक्तिगत श्रणी में सुभाश्चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरसकार किसे प्रदान किया गया है तो गुजरात आपदा प्रबंधन संस्थान को ठिक इनके बारे में आप जानना है तो आप जान सकते हैं लेकिन नाम याद रखेंगे तो काम बन जाएगा इन दोनों का नाम याद रखेंगे एक विनोज शर्मा जी का और दूसरा गुजरात आपदा प्रबंदन संस्थान का आगे बढ़ते हैं अगला है रॉयल गोल्ड मैडल 2022 देखें ये जो पुरसकार है ये जो मैडल है ये दिया जाता है आर्किटेक्चर के छेत्र में आर्किटेक्चर के छेत्र में दिया जाने वाला सम्माल है ब्रिटेन के द्वारा दिया जाता है ब्रिटेन ये पुरसकार देता है और इस वर्ष की अगर बात करें वर् वास्तुविद हैं जिनका नाम क्या है बाल कृष्ण दोशी इन्हें दिया गया है रोयल गोल्ड मेडल 2022 नाम क्या है बाल कृष्ण दोशी याद रखेगा बाल कृष्ण दोशी इन्हें दिया गया है रोयल गोल्ड मेडल 2022 ठिक भारत के वास्तुविद बाल कृष्ण दोशी को 10 December 2021 को Royal Institute of British Architects द्वारा Royal Gold Medal 2022 से सम्मानित किये जाने की घोशना की गई है Royal Gold Medal वास्तुकला के लिए दुनिया का सर्वोच सम्मान है तो इस लिहाद से ये आपके एक्जाम के लिए important हो जाता है ये एक भारतियों को मिला है इसलिए important है ठिक 94 वर्षी बाल कृष्ण दोशी को उनके साथ दशकों के carrier के लिए पूरे भारत में 100 से अधिक निर्मित परियोजनाओं के लिए जाना जाता है एक famous architecture है ये हमारे यहां के आर्किटेक्ट है ठिक है famous architect है और architect टेक्टर के इनहें दिया गया है अर्किटेक्ट्चर के छेत्र में इनहें व दिया गया रोयल गोर्ड मेड़ 2022 से आगे बढ़ते हैं तेन जिंग नोरगे राष्ट्रिय पुरस्कार बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये मिला है हमारे बस्तर की बेटी को हमारे चत्तिवगर की बेटी को मिला है तेन जिंग नोरगे राष्ट्य पुरस्कार साहसिक खेलों के छेत्र में दिया जाने वाला भारत में सबसे बड़ा सम्मान है और ये दिया गया है हमारे चत्तिवगर की बेटी नैना सिंग धाकर को ये देखे सम्मान किया जा रहा है राष्ठपती बीट वारा रिकाँ चिक तो प्रदेश की परवता रोही नैना सिंग धाकड को राष्ठपती द्रौपदी मुर्मू के द्वारा तेनजिंग नोरगे राष्ट्य पुरसकार के अंतरगत लेंड एडवेंचर का पुरसकार आने वाली 36 गड़ की पहली महिला बन गई है यह इसलिए important है नैना सिंग धाकड भारत की पहली महिला है जिन्होंने माउंट एवरेश्ट और माउंट लहोट से में 10 दिनों के भीतर सबसे उची चोटी पर चढ़ाई की है तो नाम याद रखेगा नाम क्या है इनका नैना सिं धाकर ना किसी परिचय की महताज नहीं है थिक तो 36 गड़ में बहुत बड़ा नाम है परवता रोहन के छेतर में और इन्हें अभी हाली में पुरस्कित किया गया है तेंजिंग नोरगी राष्टी पुरसकार के द्वारा चलिए अगला अगला फैक्ट याद रखेंगे हम तो फीफा विश्व कप जो अभी कतर में आज जित हुआ है वर्ष 2022 में इससे रिलेटेड फैक्ट जो आपको एक्जाम में कूचता है वो आप अधिकांस आपने देखा होगा कि जब भी फीफा होता है उसके ठीक अगले वाले पीएस सी में जरूर यहां से कोई ना कोई को प्यास करेंगे तो आपको पता होगा कि फीफा 2022 विश्व कप कहा योजित हुआ है कतर में इस तुर्नामेंट के विजेता कौन है विजेता है अर्जंटीना अर्जंटीना ने फ्रांस को हरा करके ये खिताब अपने नाम किया है तो विजेता कौन अर्जंटीना और उप व जेता कौन है फ्रांस है तीसरे नंबर पर है प्रोईशिया ये भी याद रखेगा तीसरे नंबर पर कौन है प्रोईशिया है क्रोएशिया और ऐसा एक और फेक्ट जो आपके एक्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है वो ये है कि इटली जो है इटली ने इस खेल के लिए या इस टूर्नामेंट के लिए क्वालिफाई नहीं किया था क्वालिफाई नहीं कर पाया था इटली को हम फुटबॉल प्लेइंग कंट्री के रूप में जानते हैं लेकिन इटली इस बार भी क्वालिफाई नहीं कर पाया था पिछले बार भी नहीं कर पाया था इस बार भी नहीं कर पाया दो बार हो गया इटली क्वालिफाई नहीं कर था तो कौन सा देश है है इटली याद रखेंगे इसको ठीक ये जो फीफा है इसका शुभंकर रखा गया था लाइब को ये देखें यहां पर जो आपको दिख रहा है न आदमी ये है लाइब ये शुभंकर है फीफा 2022 का अर्भी भाशा में लाइब का अर्थ होता है सूपर स्किल्ड प्लेयर यानि बहुत ही बहतरीन प्लेयर सूपर स्किल्ड कोशल से भरपूर है ये ठिक तो इसका नाम क्या रखा गया है लाइब चले तो ये फैक्ट एक बार रिपीट कर लिजे आयोजन कहा हुआ हुआ कतर में हुआ विजेता कौन रहा अर्जेंटीना उप वि भंकर का नाम क्या है लाइब है लाइब अर्भी भाषा का शब्द है और इसका अर्थ होता है सूपर स्किल्ड प्लेयर अब आजाते हैं और महत्वण। फैक्ट में टूर्णामेंट की समाति पर जो पुरसकार दिये जाते हैं वो आपको एक्जाम में पूछता है जैसे ग किलियन एमबाप्पे को किलियन एमबाप्पे को दिया गया है गोल्डन बूट का पुरसकार फ्रांस के खिलाडी है यह याद रखेगा किलियन एमबाप्पे जो है यह कौन से देश के खिलाडी है फ्रांस के खिलाडी है इसके बाद गोल्डन बॉल की से दिया गया तो यह द चिक गोल्डन बॉल और गोल्डन बूट ये आपको एक्जाम में पूछता है गोल्डन बॉल किसे दिया गया मेसी को गोल्डन बूट किसे दिया गया तो किलियन एमबाप्पे को कौन-कौन से देश के निवासी है तो ये हैं फ्रांस के खिलाडी और ये हैं अर्जेंटीना क अब golden glove जो है ये गोल कीपर को दिया जाता है और वर्ष 2022 का जो फीफा हुआ उसमें golden glove का खिताब जीता है एमिलियानो मार्टिनेज ने ये भी अर्जेंटिना के खिलाडी है अर्जेंटिना के खिलाडी है अर्जेंटिना के गोल कीपर है नाम क्या है एमिलियानो मार्टिनेज तो golden boot की से मिला कि लियन एमबापे को golden ball की से मिला ये मिला है लियोनल मैसी को और golden glove की से मिला तो नाम या रखे एमिलियानो मार्टिनेस को चलिए अगला टॉपिक है टाइम पर्सन ऑफ दा येर दो हजार बाइस चर्चित व्यक्तित में पढ़ते हैं आप इसको लेकिन मैंने चलो इसको सोचा कि बहुत ज्यादा चर्चा में रहता है यह मैगजिन तो आपको इसी के अंतर्गत मैंन आपको पता होगा कि अभी रूस और यूक्रेन में काफी घमासान जुद्दु चला था उस दौरान यूक्रेन को संगठित करने और मजबूती से रूस के खिलाब मजबूती से खड़े रहने के लिए व्लाडेमिर जलेंस्की जाद रखेगा नाम चीक है व्लाडेमिर जलेंस्की कहा के राष्टपती है ये राष्टपती है आपके यूक्रेन के यूक्रेन के राष्टपती है इनको दिया गया इनको time person of the year के रूप में सम्मानिक किया गया है मैगजीन का कवर पेज इनके नाम पर है इसके अलावा spirit of Ukraine ये देखे ये यूक्रेन का जंडा है लोग इसको ले करके खड़े हुए हैं तो spirit of Ukraine और व्लाडेमिर जलेंस्की इनको इस्थान दिया गया है time person of the year के रूप में मैगजीन के कवर पेज चलिए आगे बढ़ते हैं अगला है पुलिज़र पुरसकार 2022 इसलिए important है एक तो ये कि एक साथ चार भारतियों को ये मिला है इसके अलावा एक भारतिय पत्रकार है उनको दूसरी बार ये सम्मान दिया गया है दानिश सिद्धिकी आप नाम जानते होंगे है ना चलिए आगे देखते हैं इसमें दानिश सिद्धिकी अमित दवे अधनान अभीदी और सना इर्शाद मट्टू का नाम इस साल के पुलिज़र पुरसकार के विज़ेताओं की लिष्ट में शामिल है इन सभी पत्रकारों को भारत में कोरोना महमारी के दोरान ली गई तस्वीरों के लिए ये अवार्ड दिया गया है तो नाम याद रखे सबसे पहले दानिश शिद्धिकी अमित दवे अधनान आबिदी और सना इर्शाद मट्टू इन चारों को दिया गया है पुलिज़र पुरसकार 2022 पत्रकार के ख्षेत्र से जुड़ा हुआ पुरसकार है पुलिज़र पुरसकार चार लोगों का नाम है किसका किसका सबसे पहला नाम दानिश शिद्धिकी का है दूसरा अमित दवे का है तीसरा नाम है अधनान अबिदी का और चौथा नाम है सना इर्शाद मट्टू का इन चारों क दानिश को यह दूसरी बार पुरसकार मिला हुआ है दानिश सिद्धिकी जो है इसने दूसरी बार यह पुरसकार जीता है हाला कि अब यह नहीं है दुनिया में है ना चली इससे पहले वर्ष 2018 में रोहिंग्या मुसल्मानों के संकट पर ली गई एक तस्वीर के लिए इन्हे पुलिजर सम्मान से सम्मानित किया गया था गौर तलब है कि पिछले साल सूला जुलाई को अफगानिस्तान में अफगान सुरक्षा बलो और अफगान लड़ाकों के बीच संगर्ष को कवर करते हुए एक हमले में इंतीम रित्यो हो गई थी दानिश सिद्धिकी की ठीक त आगे बढ़ते हैं 68 राष्ट्रिय फिल्म कुरसकार 2022 राष्ट्रिय फिल्म कुरसकार बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं नेशनल अवार्ट किसे किसे मिला है तो देखे सर्वसरेश्ट फीचर फिल्म के रूप में सोरा राई पोट्रों को अच्छा इसमें पढ़ना क्या हो कर लेते हैं सर हम लोग अभिनेता सर्वसरेश्ट अभिनेता का खिताब किसे मिला और सर्वसरेश्ट अभिनेत्री का खिताब किसे मिला बस यह तीन चीज़ें हमको दिमाग में रखनी हैं सर्वसरेश्ट फीचर फिल्म की अगर बात करें तो यह मिला है सोरा राई पोट्र फिल्म को सर्वस्रेश्ट अभिनेता के रूप में दो लोग नामित हैं एक सूर्या यह देखिए सूर्या इन्हें सोरा राई पोट्रू के लिए नॉमिनेट किया गया था और इन्हें पुरस्क्रित किया गया है इसके अलावा आजादेवगन है जिन्हें तान्हा जी दा अन संग वारियर फिल्म के लिए सर्वस्रेश्ट अभिनेता के रूप में चुना गया है इसके लावा सर्वस्रेश्ट अभिनेत्री के रूप में अपड़ना बाल मुरली इन्हें भी सोरा राई पोट्रू के लिए सम्मानित किया गया है और सठवे राश्ट्य फिल्म पुरस कर दोजार बाइस के अंतरगत ये देखिए ये है सोरा राई पोट्रू ये सूरिया है ये अजय देवगन है और ये है अपढ़ना बाल मुरली चिक इन्हें सम्मानित किया गया है और सर्वस्रिष्ट फिल्म की अगर बात करें तो सोरा राई पोट्रू जो है इसे ही सम्मानि किया गया है सर्वस्रिष्ट फिल्म और सठ्वे राष्ट्रिय फिल्म महुत्सों के अंतरगत और सठ्वा राष्ट्रिय फिल्म पुरसकार फिल्म पुरसकार ये दिया गया है इन तीनों को चिक चली आगे बढ़ते हैं भारती निर्वाचन आयों के नेशनल आइकॉन किसे चुना गया है पंकज त्रिपाठी को एक दम वन लाइनर फैक्ट है बिल्कुल दिमाग में बिठा करके रखे कि भारतिय निर्वाचन आयोग के नेशनल आईकॉन किसे नियुक्त किया गया है पंकज त्रिपाठी जी को ये इतने सारे पुरसकार हैं जो हमको याद करने हैं इ सबते पहले अंतर राष्टिय बुकर पुरसकार 2022 किसे दिया गया नाम आपने पढ़ा गितांजली श्री का गितांजली श्री की पुस्तक थी पुस्तक का नाम क्या था पुस्तक का नाम था रेत समाधी और इस रेत समाधी का अनुवाद किया गया किस नाम से टॉम आफ सैं अक्वेल ने अनुवाद किया है बस ये फैक्ट अपने को याद होने चीए कवर हो जाएगा कोश्चन अब दादा साहब पालके पुरसकार 2020 ये किसे दिया गया आशा पारेक जी को और 60 राष्ट्य फिल्म पुरसकार सोरा राई पोट्रू को मिला है अभी जश्ट हमने देख सोरा राई पोट्रू को और 60 राष्ट्य फिल्म पुरसकार 2022 से सम्मानित किया गया है इसके बाद सस्त्र रामानुजन पुरसकार यू किंग तांग को मैट्स के छेत्र में दिया जाता है मैंने बताया था गणित के छेत्र में उल्लेकरी कार्य करने पर सस्त्र रामानुजन नाम पुरस्कार जो है ये प्रदान किया जाता है और वर्ष 2022 के लिए किसे दिया गया? युकिंग तांग को 31 सरस्वती सम्मान ये मिला है रामदरश मिष्राजी को नाम आपने पढ़ा इसके बाद साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 हिंदी और अंग्रे जी दोनों याद करना है मैंने आपको बताया था तो हिंदी का किसको दिया गया है बद्री नरायन को अंग्रेजी का अनुराधा राय को चिक इसके बाद 94 बेवा अकादमी पुरसकार बेश्ट फिल्म किसको मिला कोडा बेश्ट एक्टर कौन है तो विल्मित बेश्ट एक्टरस कौन है जेसिका चेस्टन इसके बाद मिस वर्ड 2021 कौन बनी तो कैरोलीना बिलावसका पोलेंड की निवासी है मैंने बताया था आपको ठीक लता दीनानाथ मंगेशकर पुरसकार किसको मिला नरेंदर मोदी जी को हमारे प्रधान मंत्र जी को सयुक्त राष्ट के चैंपियन आपदा आर्थ आवार्ड 2021 से की से सम्मानित किया गया तो सर डेविड एटन बरो को इसके बाद और कुछ सम्मान जैसे सुभाज शंद्र मोस आपदा प्रबंधन पुरसकार दो लोगों को मिला है एक व्यक्ति गच्रणी में एक संस्था गच्रणी में संस्थान स्रणी में तो संस्थान स्रणी में गुजरात आपदा प्रबंधन संस्थान है जबकि व्यक्ति गच्रणी में विनोध शर्मा जी को ये सम्मान दिया गया है रोयल गोल्ड मेडल आर्किटेक्चर के छेत्र में दिया जाता है और किसे दिया गया है वर्ष 2022 के लिए बाल कृष्ण दोशी को इसके बाद टेंपल्टन पुरसकार फ्रैंक विल्जेक्ट नाम पढ़ा आपने विज्ञान और आध्यात्म के छित्र में दिया जाने वाला सम्मान है टेंपल्टन पुरसकार और किसे दिया गया फ्रैंक विल्जेक्ट को दिया गया है इसके बाद राष्ट्य नित्य शिरोम इसके बाद मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरसकार नाम याद रखे शरत कमल अचंता ये बहुत इंपोर्टेंट नाम है शरत कमल अचंता टेबल टेरिस के खिलाड़ी है टाइम परसन आप दा येर दो हजार बाइस तो यूक्रेन की स्पिरिट आप यूक्रेन और यूक्र 1222 चार लोगों का नाम मैंने बताया दानिस सिद्ध की अमिदवे अधनान अभीदी और सना इरसाद मट्टू ये चार लोग इसका भारत निरवाचन आयोग के नेशनल आईकॉन कौन है तो पंकज त्रिपाठी की ये इतने सारे फैक्ट हैं इसको आपको मैंने दो पेज मे यहाँ पे लिक करके दे दिया आप चाहें तो इसका स्क्रिंशॉट ले सकते हैं या चाहें तो पूरे वीडियो को देखें क्योंकि इमेज जो है न वो आपके दिमाग में बैठते हैं इसलिए मैं सारे जितने प्राप्त करता हैं उनकी इमेज मैंने इसलिए लगाई ताकि वो आपके दिमाग में बैठे कि फलाना व्यक्ति ऐसे दिखता है और इसको फलाना पुरस्कार से सम्मानित किया गया है चले तो आज की वीडियो में इतना ही अगली वीडियो में हम मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ आपको बिलकुल एक्जाम ओरिएंटेट सीजी पीए